तो हेलो छात्रों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आज की इस नए वीडियो पर। यहाँ पे एक बार फिर से गर्दा उड़ाने आ चुके हैं आपका कक्षा 10वीं सब्जेक्ट आपका इंग्लिश का हाफ ईयरली का पूरा का पूरा पेपर लेके आ चुके हैं। तो आपको यूट्यूब पर पहली बार पेपर के साथ आपको इसमें आंसर भी सबसे पहले प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा का पूरा पेपर मेरे पास आ चुका है, बस आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। सभी क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको इसी वीडियो में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। आपको ऐसे इसे याद करना है कि आपको बुढ़ापे तक याद रहना चाहिए, ये पूरा का पूरा पेपर रट जाना चाहिए। यदि आप इन पेपर को कर लेते हैं तो यकीनन मानिए आप जो है 80 में से 80 नंबर लेके आएंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। तो चलिए इस पेपर को स्टार्ट करते हैं। आपको हम बता दें यहाँ पे आपको जो है टाइम यहाँ पे थ्री आवर्स यानी आपको तीन घंटा दिया गया है। आपका यहाँ पे मैक्सिमम आपका जो मार्क होगा यहाँ पे 80 अंकों का होने वाला है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या दिया है, आपका ये पैसेज दिया हुआ है, केयरफुली पढ़ने के बाद आपको इसमें आंसर देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे आपका क्वेश्चन के आंसर का सिलसिला। तो देखिए आपका पहला क्वेश्चन ए नंबर में क्या लिखा है, यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया है a student without discipline is compare to a. तो आपको देखिए मैं यहाँ पे आपको सिर्फ आंसर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे सेकंड आपका आंसर रडरलेस आपका सिर्फ सही आंसर हो जाएगा, जैसा कि आपके इस पैराग्राफ में यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा है बी नंबर में, who are the leaders to tomorrow, आपका राइट आंसर हो जाएगा भाई आपके बच्चे यानी कि आपके छात्र स्टूडेंट्स हो जाएंगे। ठीक है, इस पैराग्राफ में इसका आंसर दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए सी नंबर, और यहाँ पे लिखा है who is an ideal student. D number पर आपको according to Gandhi ji what qualities should an ideal student have. इसके बाद
आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जी हाँ याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो सॉल्यूशन, वो भी आपके सीधा व्हाट्सअप पर। बस आपको अपने फोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है वो सवाल के आपको फोटो खींचना है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में उसका आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। क्लास छः से बारह I I T, J double E, NEET, C B S E boards और सभी स्टेट के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सअप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
ई नंबर क्वेश्चन यहाँ लिखा है what does Swami Vivekananda say about men and women. तो आपको इसका आंसर करना है। तो देखिए एक एक क्वेश्चन का आपका ये आंसर है। तो चलिए इसका आंसर आपको हम डायरेक्टली यहाँ पे स्क्रीन पर प्रोवाइड करा दे रहे हैं। ठीक है, तो ये रहा आपका आंसर।
इसके बाद आपका यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आता है, ठीक है, आपको ये पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको फिर से इसमें आंसर आपको करना है। पहला क्वेश्चन लिखा है कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस, ठीक है, आपको यहाँ पे इसको सेंटेंस पूरा करना है। तो a false friend dash dash लिखा है, तो देखिए इसका आंसर आपका खुद यहाँ पे आपका लिखा है कि फॉल्स के बारे में, तो a false friend leave us आपको इसमें आंसर करना है। बी नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या करना है, ए ट्रू फ्रेंड, तो यहाँ पे आपका लिखा है ट्रू फ्रेंड्स के बारे में, आ गुड फ्रेंड यानी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ट्रू फ्रेंड की बात कर रहा है, तो आपको यहाँ पे लिख देना रिमेन्स विथ अस, आपको यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा है इसी में, यहाँ पे we know true characters of our friends आपको बताना है। C number when we are in trouble, ठीक है, आपको ये आंसर कर देना है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन लिखा है, ठीक है, ये आपका थर्ड क्वेश्चन हो जाएगा, चौथा क्वेश्चन और ये आपका पांचवा क्वेश्चन। तो देखिए आपको इसमें क्या करना है, आपको अपोजिट लिखना है। तो रिच का अपोजिट आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिच का हो जाएगा यहाँ पे पुअर, और हैप्पी का आपका हो जाएगा सैड, ठीक है, इसका आपका क्या होगा, अपोजिट होगा। Who will be our true friend आपको यहाँ पे करना है। तो देखिए ट्रू फ्रेंड कौन होता है, आपको पैसेज में आंसर मिल जाएगा, लेकिन आप चाहे तो अपने से इसमें लिख सकते हैं। तो चलिए इसके बाद आपका सेक्शन बी नंबर आ जाता है। यहाँ पे आपको राइटिंग करना है, ठीक है, राइटिंग के बारे में यानी कि आपको ये पैसेज आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको नीम के बारे में पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद यहाँ आपको आंसर करना है। तो देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन क्या क्या लिखा है, आपका पहले वाले में यहाँ पे make a notes above passage and provide a title, आपको टाइटल प्रोवाइड करते हुए यहाँ पे आपको एक क्या लिखना है, यहाँ पे नोट्स लिखना है। और बी नंबर में यहाँ पे आपको ये चार नंबर का है और बी नंबर में prepare the summary of above passage, आपको इसमें समरी लिखना है, सारांश आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है आपका, यहाँ पे चौथे क्वेश्चन में आपको write an article important of games, यानी एक आपको आर्टिकल यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो आपको इन पॉइंट को आपको लेकर लिखना है, games necessary part of life, useful body minds, आपको ये पॉइंट दिए हैं तो आपको इन पॉइंट के आधार पर लिखना है। या फिर आप इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें अथवा क्वेश्चन कर सकते हैं, राइट एंड एसे 200 वर्ड में आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो देखिए आप इसमें जो है वंडर ऑफ साइंस के यहाँ पे आंसर कर सकते हैं। तो देखिए आपको स्क्रीन पर यहाँ पे वंडर ऑफ साइंस का पॉइंट बाई पॉइंट आपको यहाँ पे सभी पॉइंट्स का यहाँ पे आंसर आपको दे दिए गए हैं, तो इसे अच्छे से आप याद कर लीजिएगा। ये पेपर यदि आप इन क्वेश्चन को कर लेते हैं तो इस बार आप जो है ardhvaarshik paper में गर्दा मचा देंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। तो देखिए इसके बाद यहाँ पे आपका क्या आता है, या पॉइंट लिख लेंगे। पॉइंट लिखने के बाद आपका पांचवा क्वेश्चन आता है यहाँ पे आपको देखिए you R A Vivek Singh, आपका नाम क्या है, विवेक सिंह आपका यहाँ पे नाम है। आप कक्षा 10वीं में है, government higher secondary school Ujjain MP में। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, जी हाँ, यानी कि आपका स्थानांतरण प्रमाण पत्र लिखना है। या फिर आप अथवा की क्वेश्चन में यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, आपका नाम शैलेश शर्मा है, आप कक्षा 10 में पढ़ते हैं और गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी रीवा के आप छात्र हैं, आपको यहाँ पे क्या करना है, 3 दिन का आपको यहाँ पे छुट्टी का यहाँ पे आपका अप्लीकेशन लिखना है, तो आप इसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे स्क्रीन पर आपको टीसी का भी आंसर दिखाई दे रहा है, ठीक है, स्क्रीन पर इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए। इसके बाद चाहें तो आप यहाँ पे ये आपका हो गया, इसका भी आंसर मैं अथवा सहित आपको दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको 3 डेज लीव का भी यहाँ पे आंसर आपको लिख लेना है, ठीक है। तो I hope ये आपको वीडियो बहुत पसंद आ रहा है। यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे प्यारे रसगुल्लो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दो, चैनल को तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अभी मैं सभी सब्जेक्ट के यहाँ पे आपके रियल पेपर अपलोड करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आपका सेक्शन सी नंबर आता है, क्या आता है यहाँ पे सेक्शन सी में आपका ग्रामर पोर्शन आता है, 5 नंबर का यहाँ पे आपका आंसर ये क्वेश्चन आपका रहेगा यहाँ पे, और आपको एनी 5 यहाँ पे करना है, ठीक है। तो देखिए आपका यहाँ पे एनी 5 कर सकते हैं आप। पहला क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है she is thinking of dash dash आकार, आपको राइट आंसर यहाँ पे लगा देना है, बाइंग में आपको लगाना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका आंसर बाइंग हो जाएगा। इसके बाद second question my father is a dash dash, तो आपको क्या होगा, रिटायर्ड टीचर हो जाएगा, ठीक है। आपका पहला वाला यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका रिटायर्ड, इसके बाद थर्ड नंबर में he is the an honest man, हमेशा जो है ऑनेस्ट के साथ आपका क्या लगेगा यहाँ पे, आपका यहाँ पे लग जाएगा एन लग जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन यहाँ पे ही डज नॉट हैव यहाँ पे डैश डैश मनी लेफ्ट, आपको क्या लिखना है यहाँ पे एनी, आपको यहाँ पे एनी लगा देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर एनी हो जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे पांचवा question dash dash come in sir, तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, आपको यहाँ पे मे लगा देना है, ठीक है, मे आई, ठीक है। तो आपको हमेशा क्या करना है, अंदर आने के लिए मे का आपको प्रयोग करना पड़ता है, आपको इसमें आंसर मे में लगाना है। इसके बाद देखिए आपका पहला वाला हो जाएगा। इसके बाद छठा क्वेश्चन यहाँ पे यू आर सिटिंग, तो ठीक है, आपको यहाँ पे बिटवीन आपको इसमें लगाना है सीता एंड गीता, ठीक है। दो लोगों के बीच में आपका हमेशा यानी क्या होता है बिटवीन का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सातवां है she dash taught in the school आपका यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे क्या लगा देना है, आपको यहाँ पे हैज आंसर हो जाएगा, ठीक है। पहला वाला आपका इसमें सही आंसर होगा। तो देखिए हमने सभी के आंसर आपको यहाँ पे बता दे रहे हैं। इसके बाद चलिए चलते हैं यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन यहाँ पे लिखना है, ट्रांसलेशन करना है आपको, यहाँ पे आपको एनी फाइव करना है, तो आप सिर्फ आपको फाइव ही यहाँ पे करने पड़ेंगे, ठीक है। जो आपको पाँच अच्छे लगे उन्हें याद कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके बाद देखिए पहला यहाँ पे लिखा है ही वह पत्र लिखता है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे ट्रांसलेशन करना है ही राइट्स आ लेटर, आपका इसका सही आंसर हो जाएगा। सेकंड का आपका यहाँ पे देखिए आप कैसे हो, आप सभी का आंसर मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है, आप कैसे हो यानी हाउ आर यू. इसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है, तो क्या होगा आपका Bhopal is the capital of Madhya Pradesh, आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, मेरे विद्यालय में बीस कमरे हैं। इसके बाद आपका यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन लिखा है सूर्य पूर्व से उदय होता है, तो क्या होगा the sun rises in the east, आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे छठा क्वेश्चन क्या लिखा है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, मे आई कम इन, ठीक है, आपको ये हो जाएगा। इसके बाद देखिए
लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे सातवां लिखा है, वर्षा हो रही है, तो आपको इसमें आंसर करना है इट इज रेनिंग, ठीक है। तो आपको देखिए जो आपको अच्छा लगे यहाँ पे आप आंसर आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद चलिए चलते हैं यहाँ पे सेक्शन नंबर आपका यहाँ पे डी आता है, तो सेक्शन नंबर आपको डी में क्या करना है, यहाँ पे आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको प्रोज, आपका प्रोज एंड पोएट्री आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको बताना है। तो देखिए आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, तो सभी क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। पहला आपका लिखा है don't what from here means, आपको तो यहाँ पे आपको ए नंबर का आंसर क्या लगाना है, पहला आपका सही आंसर हो जाएगा डोंट मूव फ्रॉम हेयर, आपका सही आंसर होगा। बी नंबर क्वेश्चन देखिए, from which lesson has the straight been taken, तो आपको यहाँ पे आंसर लगाना है। सेकेंड क्या हो जाएगा, सैल्यूटेशन टू द नेशन आपका सही आंसर होने वाला है। इसके बाद देखिए यहाँ पे सी नंबर क्वेश्चन क्या लिखा है, सरदार किशन वाज सरदार, आपको ये क्वेश्चन देखना है सी नंबर और डी नंबर, तो आपका ये रहा आंसर, आपको इसे ऐसे ही आपको लिख देना है, ठीक है। इसके बाद चलिए चलते हैं आपका नेक्स्ट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ पर, तो आपको इसको केयरफुली आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर देना है। तो पहला लिखा है question, the word in the passage similar in the meaning of disable is, तो आपको देखिए इसका आपका सिमिलर लिखना है, तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे क्रिपल आपका सही आंसर होगा। इसके बाद देखिए बी नंबर क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पे आपको, what has the caused disability to the boy आपको बताना है। तो देखिए आपका इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ही गॉट वन आपका इसमें सही आंसर होगा। इसके बाद देखिए सी नंबर क्वेश्चन आपका लिखा है, तो आपका इसमें ग्लेन कनिंघम आपका इसमें सही आंसर होने वाला है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे डी नंबर क्वेश्चन लिखा है, तो देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये आंसर आपको लिख देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका दसवां आ जाता है, तो आपको इसमें क्या लिखना है, यहाँ पे आपका answer the three of the following, आपको थर्टी वर्ड में इनका आंसर आपको लिखना है। तो ये रहा आपका स्क्रीन पर, जल्दी से इन क्वेश्चन का आंसर आप कर लेंगे। इसके बाद आपका ये बी नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, आपका इसका आंसर ये ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपको क्वेश्चन दिया गया है, तो ये क्वेश्चन पढ़ लीजिए। क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको ये स्क्रीन पर आंसर आपका दिख रहा है, इसे आप लिख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां देखिए, यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे केयरफुली आपको एक्सट्रैक्ट आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर करना है। तो आपका ये क्वेश्चन और आंसर आपको यहाँ पे बता दे रहा हूं मैं। तो पहला question, in the heart of the children there is आपको बताना है, तो इन सभी क्वेश्चन का आंसर आपका ये हो जाएगा। पहले में आपको यहाँ पे द वर्ड एंड सनशाइन यहाँ पे लगा देना है। इसके बाद आपको वी नंबर में यहाँ पे आपको लिखना है द वाइंड अप एटमन, ठीक है, आपका ये आंसर पहला वाला हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या पूछा है, थॉट ऑफ द पोएट का पूछा है। इसके बाद सी नंबर में आपको नेम ऑफ द पोएम, तो पोएम का आप यहाँ पे बच्चों के बारे में बताया गया है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं चिल्ड्रेन, आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखिए आपका क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इसका आंसर हम आपको दिखा दे रहे हैं, इसका आंसर आपको ये लिख देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौदहवां क्वेश्चन क्या आता है, answer the following, what lies the heart of children. इसके बाद आपका सेकेंड क्वेश्चन, तो देखिए इन क्वेश्चन का आंसर आपको ये रहा स्क्रीन पर, इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे
आया है पंद्रहवां क्वेश्चन, इसमें आपको थर्टी वर्ड में सभी क्वेश्चन के आपको आंसर यहाँ पे लिखना है। तो दस नंबर का क्वेश्चन आपका ये होने वाला है। तो ये देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो देखिए ये रहा आपके स्क्रीन पर, ये सभी क्वेश्चन पहला, दूसरा और तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सभी क्वेश्चन के आंसर हैं। इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ठीक है। तो I hope देखिए यहाँ पे आपका सभी क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हो जाता है। तो I hope ये आपको वीडियो पसंद आया है। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो दिल से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय।